ये हैं श्री Manoj Tiwari जी, विश्व प्रसिद्ध रिंकिया के पापा। जनाब एमपी हैं। अरे कहते हैं ना, अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान। महंगाई पर इनका एक गंभीर विश्लेषण पूरा इनके अंदर के अर्थशास्त्री को दिखलाता है। चलिए इनके अंदर के अर्थशास्त्री को जानते हैं और इनका कैलकुलेशन भी देखते हैं। लोगों ने भी खूब मजे लिए हैं। पहले चलिए इनका सुनते हैं, फिर लोगों का सुनाएंगे।
तो चलिए शुरू करते हैं।
अ, महंगाई पे क्या कहेंगे सर? महंगाई लगातार जैसे बढ़ी पेट्रोल गैस की कीमतें।
देखिए, हम लोग एक विशेष समय में, विशेष संकट के समय में से गुजर रहे हैं। आप देखिए, आपके घर में भी लोगों को वैक्सीन लगा होगा, किसी को पैसा नहीं देना पड़ा होगा। एक वैक्सीन का डोज साढ़े पांच सौ रुपए का सरकार को पड़ रहा है, तो एक परिवार में अगर सोचिए पांच आदमी होगा तो वो तीन हजार रुपया सरकार ने दिया। अब सरकार भी करती है तो कहीं ना कहीं से तो जुगाड़ करके ही करेगी।
कुछ भी, कुछ भी।
देखिए, महंगाई के लिए डीजल पेट्रोल के जो दाम हैं इसको बढ़ा दिए जाते हैं। आसपास के देशों में देखिए कितने सस्ते हैं।
तो मोदी के टाइम पे नहीं बढ़ेंगे दाम?
बढ़ेंगे नहीं, घटेंगे।
ये झूठ है, झूठ है, झूठ है।
अब जरा इनको सुनिए। अरे वीना नेगी जी का बोली हैं, जैसे बीजेपी की लुटिया डुबा देंगे। कहती हैं बीजेपी में एक से बढ़कर एक मुद्दीबान। जब भी मुंह खोलते हैं अपनी बुद्धिमानी का परिचय अपनी बातों से ही दे देते हैं। शायद सही ये बोलती है, ऐसे बुद्धिजीवी सत्ता में हैं तभी तो देश का विकास इतनी तेजी से हो रहा है जी। हाँ, विकास देखिए कितना ऊपर पहुंच गया कि सांसों लेने में घुटन महसूस हो रहा है।
आदिल राज कहते हैं बीजेपी वालों पे गोबर फेंकते हुए, भाई बीजेपी में एक से एक महान साइंटिस्ट है। कभी कोई गोबर से कोहिनूर निकाल देता है, कभी कोई नाला से गैस, तो कभी कोई बत्तख से ऑक्सीजन, और अब तो ये लोग रिमोट से ही बारिश करवा दे रहे हैं। लगता है भगवान ने सारे ज्ञानी बीजेपी में ही जमा किए हैं।
गजब बेइज्जती है।
अभी शर्मा जी कितना खतरनाक बोले हैं, जैसे बीजेपी का धोती फाड़ कर रुमाल कर दिए हैं। बोले हैं, सोच रहा हूँ विधायक जी सांसद जी नाम से एक चुटकुले की किताब ही लिख डालूं। संता बनता तो पुराना हो गया, पता नहीं सही है बोलते हैं लगता है।
Once more, once more, once more.
Ayushman कहते हैं बीजेपी वालों का दिमाग का लेवल देखकर अब तो इन लोगों का मजाक उड़ाने का भी मन नहीं करता। एक से बढ़कर एक नमूने बड़े पड़े हैं बीजेपी में। सेंसिबल बात करना तो आता ही नहीं। बीजेपी वाले समझ चुके हैं कि जो जनता फेंकू के फेंकने पर भरोसा करके वोट दे उसको हमेशा कुछ भी फेंक दो सब मान लेगा।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
शंकर सिंह जी लिखते हैं, फिनांस मिनिस्टर के बराबर योग्यता है तिवारी जी में। मोदी जी से विनम्र निवेदन है, ऐसे योग्य व्यक्ति को फिनांस मिनिस्ट्री में कोई बड़ा पद दे।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।